जैहिन बंदे मातरम दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस यूटूब चनल पर CRP पैरामेडिकल स्टाप 2020 की परिच्छा मार्च 2021 में आयोजित की जानी है तो इस वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि फिजकल होने के बाद आंगे क्या होता है जैसे की फिजकल होने के बाद आप लोगों को कैसे पता चलेगा कि आप पास हो गए दूसरा पॉइंट आता है कि फिजकल पास होने के बाद क्या मिलता है प्रूप के तौर पर तीसरा पॉइंट आता है कि फिजकल में आप पास हैं यह आपको कैसे पता चलेगा चौथा पॉइंट आता है कि फिजकल में क्या-क्या करवाया जा रहा है तो एट्टु जट जयानकारी फिजकल से रिलेटेड रियल इन्फोर्मेसन न मैं आपको दूँगा तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए यदि वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, सेर करें, चैनल पर पहले वाब जिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पासी में आपके विल आइकॉन होगा उसको भी दवा ले इससे आने वाल सरी नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक असानी से पहुँच जाएगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, तो सबसे पहला जो पॉइंट आता है कि फिजकल में क्या क्या करवाया जा रहा है सो गाज देखी सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ आपके पास आपका एडमेट कार्ड होगा उसमें जो टाइमिंग पड़ी होगी 6 बज़कर 30 मिनट पर कापी बच्चे कन्फ्यूज हैं कि 6 बज़कर 30 मिनट का मतलब क्या होता है सुबह या फिर साम देखी आपका जो फिजकल होगा वो मौर्णिंग में होगा कहने का मतलब है साड़े 6 बज़े एम सुबह आपका फिजकल होगा तो साड़े 6 बज़े गेट पर आपको हराल में पहुंच जाना है छे बज़कर 50 मिनट पर आपकी इंट्री हो जाएगी इंट्री होने के बाद आपको लाइन में लगना पड़ेगा लाइन में लगने के बाद डोकुमेंट्स वेरिफिकेशन होगा तो documents में documents verification देखी जैसे कि आपने form भरते समय जो भी documents लगाए हैं वो documents आपको ले जाने होगे और एक ID proof के तौर पर आपको आधार card ले जाना पड़ेगा ठीक है एक बात और cost certificate इसकी problem सबसे ज़्यादा बच्चों को आ रहे हैं इसी की बज़र से काफी बच्चे बाहर किये जा रहे हैं documents verification में तो जो आपका जाती प्रमाल पत्र होगा वो आपका सं 2020 का होना जरूरी है यदि आपके पात 2019 का है तो वो मानने नहीं होगा ठीक है तो इतना सब्क होने के दोकोमेर्स वेरिफिकेशन होने के बाद आपके running होगी तो running कैसे क्या होगी आपको पता ही होगा notification आपने पढ़ा होगा कि 1.6 किलो मीटर की दौड़ है यह आपको साथ साथ मिनट में पूरी करनी होगी लड़कियों के लिए 800 मीटर की जो दौड़ है छाए मिनट में पू कूद होगी ठीक है उची कूद लंबी कूद होने के बाद हाँ एक बात और जो running होगी आपकी कहां पर होगी रोड़ पर होगी या फिर खुले मैदान में होगी देखिए फिचकल आपका खुले मैदान में होगा दो चकर मारने पढ़ेंगे चार-चार सो मिटर के दुचकर पहला राउंड हो गया दूसरे राउंड में ठीक है तो रानिंग के बाद मैंने आपको बता दिया उची कूद लंबी कूद होने के बाद फिर आपका वेट ना पाजाएगा लेट ना हीदा आपको आपका अपने चैर्ट जो है आपका CR-PF बालों की तरब से पाजाएगा लगा है इतना होने के बाद यदि आप आफ पर पास होगते हैं तो फिर आफ की बाइयो मेट्रिक होगी मैं सीधिक ऊप दे सकती है स्टुडेंट ने अपने दे सकते हैं एक पास पास होगई हो छंज हो आप दे सकते हैं आप लोग कि वहाँ पर कैसा क्या हो रहा है देखिए देख सकते हैं आप लोग मास्क लगा कर आपको जाना होगा सेनिटाइजर पानी की वोटल हो गई आपकी और सोसल डिस्ट्रेंसिंग का आपको पालवन करना हो देखिए कुछ तस्वीर साजा की है मेरे साथ में एक छात्र ने देख सकते हैं आप लोग उन्होंने सारी तस्वीर साजा की हैं देख सकते हैं आप कि फिजकल में क्या क्या हो रहा है क्या क्या नहीं हो रहा है इसके आपको आईडिया लग जाएगा कि फिजकल में क्या चल रहा है इस्टाइम देखिए आप लोग इवापिस्ते देख लिजी आ कल की डेट में physical था, सुगास जैसा की आप दे सकते हैं, जितेंदर सिंग, रगुनात सिंग, इनके पिता जी का नाम है, डेटा बरतिन की है, 14.1992, रोल अमर आप दे सकते हैं, मेल आई ये और नार्मल हैंड राइट हैंड तो आप लोग दे सकते हैं ये फिजकल का नोटिस है नोटिस हो सकते हैं कुछ भी हो सकते हैं तो ये नोटिस है इसमें साब साब दिया गया है कि जितनर संग ने फिजकल पास कर लिया है यदि आप फिजकल पास कर लेते हैं तो आ very qualified and qualified 135 अब डे सकते हैं तीन हो मैं क्वालिफाइ रेस्ट जो है एक मायल साती सेकंड में 5 i mean के लिए 800 क्यारे रेस्ट है 6ित 59 तीन दस फीट की लॉंग जंब है आपको यदि आप तीन बार में नहीं कर पाते तो आपको भार कर दिया जाएगा फीमेल के लिए देखिए च्छाई फिट तीन चांस दो पॉइंट पांच फिट तीन चांस तो देखिए जिते अंदर सिंजों यह क्वालिफाई हो चुके हैं तो हाइट में था कौलिफाई तो आप देख सकते हैं आप लोगच्छे की बार करते हैं देखिए। कौलिफाई चितन दर सिंग ने श्रॉत हमारे साथ साढ़ा किया है हमारे बाट सब वसंदेख्ण को और सकते हैं आप लोग City म्लें छित में जिसमें आपitel लिखा हुआ हुआ है आपको क्या मिलता है मैं आको दिखा दिया कि आपको क्या मिलता है तो देखिए आप candidate company मिलते हैं जिसमें साब साब लिखा होता है कि आप race में और उची कुद लंबी कुद हुआ आपका height हुई chest हुआ सभी में आप qualify है तब ही आपको यह मिलता है फिजकल में आप पास हैं कैसे पता चलेगा मैंने आपको बता दिया है तो दोस्तों छोटी सी अपडेट थी आप लोगों के लिए जो कि मैंने आपके सामने शेयर की अगर वीडियो पसंदा है वो वीडियो को इमानदारी के साथ लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए चैनल पर पहले वाप जिट कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें पास ही में आपके विडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक असानी से पहुंच जाएगी तो मिलता है नाश वीडियो के साथ जय है जया है